नमस्कार, द एक्सप्रेस न्यूज में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लॉकडाउन के दौरान जिलों में कुछ गतिविधियों को शुरू करने का जिम्मा डीएम पर छोड़ दिया है। साथ ही आगाह किया है कि कोरोना संक्रमण वाले 19 संवेदनशील जिलों में जहां 10 या उससे ज्यादा संक्रमित हैं, पूरी सजगता व सतर्कता के साथ फैसला लिया जाए। इन गतिविधियों में उद्योग, निर्माण कार्य, एक्सप्रेसवे व हाईवे निर्माण जैसे काम शामिल हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ ने डीएम और एसपी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में ये निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि स्थानीय स्थिति का आकलन कर निर्णय ले और शासन को अवगत कराएँ। सीएम ने कहा कि ये निर्णय हॉटस्पॉट वाले क्षेत्रों में किसी छूट के लिए लागू नहीं होंगी। 19 ऐसे संवेदनशील जनपदों के जिलाधिकारी सजगता और सतर्कता के साथ पर ये निर्णय लें। इसमें 10 या उससे अधिक कोरोना पॉजिटिव केस पाए गए हैं, वहां के खास सतर्कता बरतें वहां के जिलाधिकारी। मुख्यमंत्री ने कहा कि मार्च के अंतिम दिनों में बाहर से प्रदेश में आए प्रवासी मजदूरों को भी उनके घरों में पहुंचाने की कार्रवाई की जाए। सरकार ने ग्रामीण इलाकों में कोऑपरेटिव सोसाइटी, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, पानी की सप्लाई, बिजली और संचार से जुड़ी परियोजनाओं को छूट दी है। बांस, नारियल, सुपारी, कोको, मसालों की खेती, कटाई, प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, फल सब्जी के ठेले, साफ सफाई के सामान बेचने वाली दुकानें, किराना और राशन की दुकानें, डेयरी और दूध, पोल्ट्री, मीट, मछली और चारा बेचने वाली दुकानें, कैरियर, डीटीएच, केबल सर्विसेज को कुछ पाबंदियों के साथ इजाज़त दी है। मछली कारोबार भी शुरू हो जाएगा। मछलियों की प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, मार्केटिंग और बिक्री की जा सकेगी। शहर के बाहर सड़क, सिंचाई, बिल्डिंग, अक्षय ऊर्जा और सभी तरह के इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में कंस्ट्रक्शन का काम भी शुरू हो जाएगा। पाबंदी की बात करें तो विशेष मामलों को छोड़कर सार्वजनिक यातायात, अंतर्राज्यीय आवाजाही, मेट्रो, बस सेवाएं, शैक्षणिक संस्थान, कोचिंग केंद्र, हवाई व ट्रेन सेवाएं, सिनेमाघर, mall, shopping complex, gym gym खाना, खेल परिसर, स्विमिंग पूल, बार जैसे सार्वजनिक स्थान तीन मई तक पूरी तरह बंद रहेंगे। सभी सामाजिक, राजनीतिक, खेल, धार्मिक समारोह, प्रार्थना स्थल पर भी रोक रहेगी। किसी भी अंतिम संस्कार में 20 से अधिक लोग शामिल नहीं हो सकेंगे। जिलों पर कुछ छूट और औद्योगिक गतिविधियों में छूट दिए जाने के संबंध में जिलाधिकारी, मंडलायुक्त, डीआईजी, आईजी, एडीजी, एसपी, एसएसपी, जिला उद्योग केंद्र के अधिकारी, उद्यमी आदि परस्पर विचार विमर्श कर निर्णय लेंगे। भीड़ व अराजकता की स्थिति न पैदा होने पाए, ऐसी व्यवस्था की जाए। शासन किसानों की उपज को क्रय केंद्रों के अलावा उनके खेतों पर भी खरीदने की व्यवस्था करेगा।